तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल सागर नेटवर्क को और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि हमसे जुड़ी हर एक अपडेट आपके पास सबसे पहले आई और हमारी वीडियो को प्रमोट करने के लिए ठैंक्स तो दोस्तो मैं उस सागर चैनल स्वाग करता हूँ आपके एक और नई वीडियो में तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि नाइक्रोम वायर हम चार्जर से कैसे पासे लिए तो चार्जर है जो उसको हमने खोल लेना है चार्जेर में आपको कई सारे रिजिस्टर, ट्रांजिस्टर और इसमें एक दो सॉलिनोईड ट्रोöt भी दिखेंगे पर हमने रिजिस्टर वाइज प्रेφरेंस देनी हैं जो आपको बिल्कुल सामने दिख रहे हैं इसमें कहीं सारे रेजिस्टर होते हैं बट मैंने लिंक दे दिया है नीचे कि कौन से रेजिस्टर में नाइक्रोम वायर पाई जाती है दोस्तो सस्क्राइब करने हैं अपने चैनल को वीडियो को लाइख भी करने हैं अगर आपको अच्छी लगती है तो दोस्तो अब मैं जो रिजिस्टर है उसमें से नाइक्रोम वायर को निकाल के दिखाऊंगा दोस्तो उपर इसके सिमेंटेड कोटिंग होती है उसको धीरे धीरे करके उतार लेना है इसके बाद हमने इसकी उपर वाली कैप को उतारने के बाद इसमें सिर्फ नाइक्रोम वायर ही बचती है तो वो भी हमने निकाल लेनी है नाइक्रोम को बड़े ध्यान से निकालना है क्योंकि ये तूट भी सकती है दोस्तों दोबारा बता देता हूँ कि सब्सक्राइब करना तो बिल्कूल मत भूलें और लाइक जरूर कर दें क्योंकि ये कोई फेक वीडियो नहीं है दोस्तों ऐसे ही मैंने नाइक्रोम वायर है जो इसके अंदर की वो निकाल ली है तो दोस्तों अब ये भी जरूरी है कि ये नाइक्रोम है या नहीं तो आप इसको टेश्ट करने के लिए किसी बैटरी के उपर लगा सकते हैं जैसे कि मैं आप अभी करने वाला हूँ तो दोस्तों मेरे पास री चार्जेबल लेड एसीड बैटरी है जो 4 वोल्ट की और 1.5 AH की है इसके उपर मैं नाइक्रोम वायर को लगा कर दिखाँगा तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये जरूरी है और ये नाइक्रोम है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए